Welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे आम का अचार। और ये अचार हमने दो तरह से बनाया है। और ये हमारे पेड़ में ही कैरी लगी थी तो वहाँ से हमने तुड़वा ली है। और इसे अच्छी तरह से हमने धोकर और इसके टुकड़े कर लिए हैं आम काटने वाले उससे। और ये टुकड़े करके हमने रख दिए हैं। अब इसमें हम हल्दी और नमक मिलाकर पूरी रात के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और उसके बाद फिर इसे हम धूप में सुखाएँगे। तो ये इसमें हमने हल्दी मिला दी है। ऐसा करने से इसमें जो पानी होता है वो निकल जाता है तो अचार ख़राब नहीं होता है हमारा। तो इसमें हमने हल्दी और नमक मिला के इसे ओवरनाइट छोड़ दिया था ऐसे ही। और जब आम का अचार, एक बात आप ध्यान रखें कि पहली बारिश जब हो जाती है तो उसके बाद ही आप आम का अचार रखें, वो आम का अचार ख़राब नहीं होता है। क्योंकि जो थोड़ी गर्मी होती है वो निकल जाती है और आम भी कि उसका जो बीच का जो छिलका होता है वो अच्छा टाइट हो जाता है तो उसकी वजह से आम का अचार जो है वो ख़राब नहीं होता है। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि जो कच्ची कैरी होती है उसका अचार आप नहीं रखें, वो अचार जल्दी ख़राब हो जाता है। तो ये हमने मिलाकर और रख दिया था इसे। और सुबह हमने इसे निकाल लिया है और इसे एक साफ़ सूती कपड़े में इसे हमने धूप में धूप में क्या थोड़ा सा मतलब हल्की शेड वाली उसमें हमने इसे आधे घंटे के लिए, आधे से एक घंटे के लिए छोड़ दिया है ताकि जो इसका पानी है वो सूख जाए और ये अच्छी तरह से ड्राई हो जाए कैरी, तब इसका हम अचार मिलाएँगे। तो इस, ये हमने रेडीमेड मसाला लिया है और ये रवल दास का है अचार मसाला। और इस मसाले से हम ये अचार बनाएँगे और हमने घर के मसाले से भी अचार बनाया है तो उसकी रेसिपी भी आगे मैं आपको बता रही हूँ। तो ये रेडीमेड वाला है तो ये हमने मसाला लिया है और ये ढाई सौ ग्राम है और इसमें थोड़ा सा, वैसे तो सारे मसाले इसमें मिले ही रहते हैं, लेकिन थोड़ा सा इसमें हम अभी इसमें नमक मिलाएँगे। इसमें सारी चीज़ें मिली रहती हैं, बस इसमें हमने मिलाया है घर का बना हुआ ये सिरका है, गन्ने के रस का और गन्ने के रस वाला जो सिरका होता है, उससे अचार हमेशा अच्छा रहता है, ख़राब नहीं होता है। और इसमें हमने डाला है थोड़ा सा नमक और सरसों का तेल। सरसों का तेल हमने गरम करके ठंडा कर लिया था और वो तेल हमने इसमें मिलाया है। गरम करने से उसमें जो अशुद्धि होती है, नमी होती है, वो निकल जाती है और अच्छी तरह से उसका धुआँ निकाल लिया था। उसके बाद उसे हमने ठंडा कर लिया था और वो तेल इसमें हम इसमें मिलाएँगे और इन सारे मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और आपके हाथ सूखे होने चाहिए और साफ़ होने चाहिए। आपके हाथों में ज़रा सा भी पानी नहीं होना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखें, नहीं तो अचार आपका ख़राब हो जाएगा। और ये सारी चीज़ें हमने मसाले में मिक्स कर ली हैं और इसके बाद हम इन कैरियों को इस मसाले में मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसे दो तीन दिन के लिए किसी बड़े बर्तन में ही रखे रहने देंगे ताकि इसे हम ऊपर नीचे करते रहें, ताकि जो मसाला है वो एक सा मिल जाए। और इसे हम साफ़ सूती कपड़े से ढक के रखेंगे। दो तीन दिन आप इसमें बड़े बर्तन में रखे रहने दीजिए, उसके बाद ही इसे हम कंटेनर में रखेंगे। तो ये मसाला अच्छी तरह से हमने हाथों से मिक्स कर दिया है और इसे हम ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद इसमें हम तेल डालकर और साफ़ सूखे कंटेनर में भर के रख देंगे। और इस तरह से आप अचार बनाइए तो ये अचार आपका कभी भी ख़राब नहीं होता है। अब हमने बनाया है घर के मसाले से अचार। और अब हम घर के मसाले से अचार बनाएँगे। इसके लिए हमने सौंफ लिया है। सौंफ की मात्रा ज़्यादा रखी है, मेथी है, जीरा है और थोड़ी सी हींग है। और इन सारी चीज़ों को हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे और थोड़ा ही भूनना है। जब उसमें अच्छी हल्की सी खुशबू आने लगे तो हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। और इन सारी चीज़ों को हम ऐसे ही भूनेंगे, इसमें कुछ नहीं डालना है। और इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगी है। और जब खुशबू आने लगे और मसाला थोड़ा सा ये भुन जाए तो उसके बाद हम गैस को कर देंगे ऑफ़, इसे ठंडा होने देंगे। और जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसे हम मिक्सी में चला लेंगे ताकि इसका, इसे थोड़ा बहुत बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा ही रखना है। और ये मसाला हमारा तैयार हो गया है। इसे हम एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे।
और इसमें मिलाएँगे हम सरसों। ये काली वाली सरसों है जिसे हमने हाथ की चक्की से ही घर पे ही इसे पीस लिया है और इसके जो छिलके हैं वो हमने निकाल दिए तो ये घर का ही मसाला है और घर का मसाला भी से भी अगर अचार बना तो ये ख़राब नहीं होता है। तो इसमें हम मिलाएँगे जो हमने मेथी, जीरा और सौंफ का पाउडर बनाया है, उसको हम इसमें डाल देंगे। और इसमें अब हम मसाले, थोड़े से हमने लहसुन छील लिया है और कच्चे आम में लहसुन भी डालो तो बहुत अच्छा लगता है। और इसमें हमने डाला है थोड़ा सा सिरका, ये गन्ने के रस वाला सिरका है। और डालेंगे इसमें हम हल्दी, नमक और लाल मिर्च पाउडर। और ये अचार का मसाला हमारा तैयार हो गया है। और उसमें से हमने थोड़ी सी कच्चे आम जो हमने सुखाए थे, हल्दी और नमक मिला के, उसमें से हमने थोड़ा सा ये बचा लिया था। और उससे हमने ये घर के मसाले से हमने इसमें अचार बनाया है। तो ये सारा मसाला हमने मिला लिया है, तेल और सिरका मिला के। और ये हमने उसमें कैरी मिला दी है। तो ये हमारा अचार तैयार हो गया है घर के मसाले का। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें बताइए और लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching my video.